तो आपने जैसा की टाइडल में पढ़ा कि मोटो वन फ्यूजन प्लस मोट्रोला लांच करने वाला है इंडिया में जो की इसी वीडियो को आगे तक देते रहें ताकि मैं इसी फोन के बारे में आपसे अच्छी दरीगे से बात कर सो कि इस फोन में क्या है खास और कैसा है क्या है इसके स्पेसिफिकेशन तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो तो देखिए मोटो मोबाइल जो है मोट्रोला ल लॉन्च होने वाला है सोलर जून को कि फ्लिप कार्ट पर लांच होगा तो इसके स्पेसिकेशन के बारे बात कर लेते हैं फिल्स नॉचलेख नहीं होगा इस डिस्प्लेख में और यह 6.5 इंस का फिलेश्टी फेलेपलिस डिस्प्लेभें इस बात करते हैं इसके प्रोसेसर के बारे में तो इसका प्रोसेसर रहेगा स्नैप ड्राइगन का 730 जो की बहुत अच्छा प्रोसेसर है और इसके रैम वेरियंट के बारे बात करते हैं और 8 Megapixel का Ultra Wide और 5 Megapixel का Micro Lens Camera और 2 Megapixel का Depth Sensing Camera है और इसके battery के बारे बात कर लेते हैं तो इसकी battery है 5000 mAh यानि कि बहुत अच्छी battery है दो दिन तक backup दे देगी आपको अच्छी तरीफ से अगर आप heavy user हो तो एक दिन तो बहुत हराम से चल जाएगा यह battery और इसकी security के बारे बात कर लेते हैं इसके प्राइस के बारे में तो आपको जैसा पता है कि यह इंडिया में लांच हो चुका है यह जो smartphone है वन फ्यूजन प्लस मोटरोला का वह यूरोप में लांच हो चुका है और यूरोप में इसकी price है EU R 299 जो कि इंडिया की price यानि करीब करीब इंडिया में इसका convert इंडिया की price में convert किया जाए तो यह निकल के आता है 25,400 इसका price यानि कि अगर यह 16 तारिक से अब इंडिया का जो प्राइस होगा वह 16 तारिक को confirm हो जाएगा तो अगर यह इस अगर देखते हैं कि यह जो स्मार्टफोन है वह 25,400 के रेंज में इंडिया में launch होता है या इसे कम में आता है तो इस चानल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें ताकि आपको ऐसे ही अपडेट स्मार्टफोन के अपडेट और टेकनिकल नॉलेज और यूटूब डिच्स एंड्रेक्स औ और सबी चीज के बारे में आपको जानकारी मिल सकें तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तो धन्यवाद आज आपका वीडियो देखने के लिए